Welcome back to my YouTube channel Linguistic and Literature Notes. आज का हमारा टॉपिक है Death of a Salesman as a Modern Tragedy, और हम कह सकते हैं Elements of Modern Tragedy in Death of a Salesman by Arthur Miller, कि किस तरीके से आर्थर मिलर ने हमें मॉडर्न ट्रेजिडी का कॉन्सेप्ट दिया है Death of a Salesman के ज़रिए से। सबसे पहला एलिमेंट इसके अंदर जो इस्तेमाल हुआ है वो है ऑर्डिनरी हीरो, यानी एक आम hero. Willy Loman, unlike classical tragedies featuring kings और nobles, Willy is an everyday man. He is a struggling salesman, not a powerful or wealthy person. This makes his story relatable to many people. अब विली लोमैन जो हमारे इस कहानी का मेन प्रोटैगनिस्ट है, कॉमन मैन है, वो एक आम आदमी है। तो हम कह सकते हैं कि जो मॉडर्न ट्रेजिडीज़ हैं उनके अंदर हमें एवरीडे मैन को दिखाया जाता है, उसके एवरीडे लाइफ के प्रॉब्लम्स के बारे में बात की जाती है, ना कि क्लासिकल ट्रेजिडीज़ की तरह किंग्स और नोबल पर्सन्स के बारे में बात की जाती है। तो मॉडर्न ट्रेजिडी के अंदर रियलिटी दिखाई जाती है, इसी वजह से कॉमन मैन को ही दिखाया जाता है, ठीक है, उसके स्ट्रगलिंग दिखाए जाते हैं, जैसे कि विली लोमैन का स्ट्रगल जो है ना सेल्समैन के तौर पर होता है, क्योंकि उसका जो काम है वो नहीं चल रहा, वो एक नाकाम आदमी बन गया है, तो उसी वजह से वो बहुत ज़्यादा मायूस हो चुका है। तो ये जो कहानी है ये बहुत सारे लोगों से रिलेट करती है, क्योंकि वो भी अपने ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे फेलियर्स देखते हैं। Then हमारे पास आता है American dream, belief in success. Willy strongly believes that being rich and well liked are the keys to success. He thinks that if you work hard you will be successful. This belief drives many of his actions and decisions. तो विली का क्या कॉन्सेप्ट है अमीर होने के बारे में? वो कहता है कि अगर आप रिच होना चाहते हैं तो आपको वेल लाइक्ड बनना पड़ेगा, आपको हर एक की आंखों का तारा बनना पड़ेगा, जिसके लिए आपको अपने जो रिलेशंस हैं वो दूसरों से अच्छे रखने पड़ेंगे। वो सोचता है कि यही वो मेहनत है जो आपने करनी है, यानी वेल लाइक्ड होने के लिए, रिच होने के लिए, ताकि आप सक्सेसफुल बन सकें। तो उसका ये जो कॉन्सेप्ट है वो उसको बहुत ही गलत डिसीजंस की तरफ लेकर जाता है, वो उसको डिस्पेयर की तरफ लेकर जाता है और आखिर में मौत से मिला देता है। तो जो अमेरिकन ड्रीम का कॉन्सेप्ट है वो ऐसे ही है कि आप जो है ना, अ, बैठे बैठे ही अमीर हो जाएं, या रात को सोचते सोचते आप सोचें ये कि सुबह आप जो है ना अमेरिका के प्रेसिडेंट हो गए हैं। तो उस वक्त जो अमेरिका के लोग थे वो यही सोचते थे कि वो बैठे बैठे अमीर हो गए बगैर काम किए हुए, सिर्फ वेल लाइक्ड, अ, होकर, यानी कि दूसरों से रिश्ते बनाकर, दूसरों को पसंद आकर, अपना काम निकलवा कर, यानी वो कुछ भी करें उनके लिए मॉरल वैल्यूज़ कुछ भी नहीं थी, वो सब कुछ भुला चुके थे।
उनके लिए जो कुछ जो था ना वो यही था कि उनके पास गाड़ी हो, उनके पास बंगला हो और उनके पास पैसा हो। तो अमेरिकन ड्रीम के लिए वो कुछ भी कर सकते थे सिवाय काम के। वो मेहनत करना पसंद नहीं करते थे। जैसे कि विली लोमैन था, इसने भी एक ऐसा ही प्रोफेशन चूज़ किया जिसके अंदर इसको बहुत कम ही मेहनत करने की ज़रूरत पड़ी, क्योंकि जो सेल्समैन है वो सिर्फ और सिर्फ अपनी बातों से दूसरों का दिल जीत कर उनको चीज़ें बेचता है। तो इसका भी यही काम था। लेकिन तब तक जब तक ये जवान था, जब तक जो है ना ये काम करने की सलाहियत रखता था। जैसे ही ये बूढ़ा हो गया इसके अंदर ये एबिलिटी कम हो गई, जिसकी वजह से इसका जो ये ड्रीम है वो इसके लिए नाइटमेयर बन गया। I am going on the theory that the United States, instead of being the most successful country in the world, is the greatest failure. ये कहा था यूजिन ओनील ने। किस वजह से? क्योंकि उस वक्त के जो लोग थे अमेरिका के, वो अमेरिकन ड्रीम के पीछे इतने ज़्यादा लग गए कि वो जो है ना अपने वैल्यूज़ को ही भूल गए थे। वो ऑनेस्टी को भूल गए थे, वो ट्रुथ को भूल गए थे, वो नोबिलिटी को भूल गए थे, जिसकी वजह से उनके अंदर जो ह्यूमैनिटी थी वो ख़त्म होकर रह गई थी। तो इस तरीके से मॉडर्न दौर का आगाज़ हुआ था। इसी वजह से death of a salesman को हम modern tragedy कहते हैं, क्योंकि इसके अंदर एक इंसान को दूसरे इंसान का ख्याल नहीं होता। जो चीज़ उसके लिए ज़रूरी होती है वो होता है पैसा, क्योंकि वो समझता है कि पैसे से हर चीज़ ख़रीदी जा सकती है। Despite his hard work, Willie's dream never materialized. He never achieves the success he desires, which makes him feel like a failure. Willie का ड्रीम कभी भी सच साबित नहीं हुआ, उसने चाहे एज अ सेल्समैन जितनी भी मेहनत की। तो हम कह सकते हैं Willie gave his life or sold it in order to justify the waste of it. Willie financially तो स्ट्रगल कर ही रहा था, लेकिन मेंटली भी कर रहा था, क्योंकि वो अपने घर में कमाने वाला वाहिद मर्द था जिसकी कमाई से घर चल रहा था, क्योंकि उसके जो दोनों बेटे थे वो नाकाम हो चुके थे। अब क्या है, उसका जो मेंटल स्ट्रगल है उसकी वजह से उसको हेलुसिनेशंस होती थी, वो कंसंट्रेट नहीं कर पाता था चीज़ों पे, वो चीज़ें भूल जाता था, उसको जो है ना मेमोरी लैप्सेस होती थी। और इसके अलावा क्या होता था, वो पास्ट और प्रेजेंट में फ़र्क करना भूल जाता था, क्योंकि वो कभी-कभी जो है ना अपने आप से बातें करता था, वो अपने भाई को इमेजिन करता था जो उससे बात कर रहा है, जो बता रहा है कि वो जंगल में गया, जब वो वहाँ से वापस निकला तो वो अमीर हो गया। तो ये भी सोचता था कि मेरे साथ ऐसा क्यों नहीं हुआ, मैं क्यों अमीर ना हो पाया। After all the highways and the trains and the appointments and the years, you end up worth more dead than alive. अब विली अपने मेंटल स्ट्रगल से गुजर रहा है तो वो ये सोचता है कि मैंने अपनी ज़िंदगी के अंदर आखिर क्या कमाया, क्या मेरे पास बच गया है, जिसकी वजह से ज़िंदगी उसे मौत से ज़्यादा बुरी लग रही है। He never earned enough to save anything and he didn't build and he didn't grow and now that his job is done he has nothing left. He was a subsistence worker. It is this realization along with the realization that he has a life insurance policy with a large premium that drives him to suicide. Willie ने कभी इतना नहीं कमाया कि वो कुछ बचा सकता, कोई बिल्डिंग बना सकता या फिर जो है ना वो उन पैसों से अमीर हो जाता। वो हमेशा से लगातार काम करता रहा, लेकिन उसके इस लगातार काम करने की वजह से उसके पास कुछ भी सेविंग नहीं थी। उसके पास थी तो सिर्फ़ और सिर्फ एक लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी जिसके लिए उसकी डेथ लाजमी थी। तो उसने सोचा कि मेरे फैमिली के लिए ये पैसे बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहेंगे लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के, तो मुझे मर जाना चाहिए, जिसकी वजह से वो सुसाइड अटेम्प्ट करता है, लेकिन उसके बच्चे उसे बचा लेते हैं। लेकिन जब वो एक दफ़ा और ट्राई करता है तो वहाँ पर उसे बचाने वाला कोई नहीं होता और वो मर जाता है। नंबर फाइव पर हमारे पास फैमिली कॉन्फ्लिक्ट आता है। The Loman family has a lot of arguments and misunderstandings. Biff, Happy and Linda all have conflicts with Willie, often due to his unrealistic expectations and erratic behavior. अब क्या होता है, उनके फैमिली के अंदर भी आपस में कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, जिस पे लिंडा लोमैन अपने बच्चों को समझाती है कि अपने बाप की रिस्पेक्ट करो। वो कहती है, I don't say he is a great man, he never made a lot of money, his name was never in the paper, he is not the finest character that ever lived, but he is a human being and terrible things is happening to him, so attention must be paid. वो अपने बच्चों को समझाती है कि अपने बाप को अटेंशन दो, वो एक मेंटल स्ट्रेस से गुजर रहा है, वो अपनी जॉब जो है ना खो चुका है, तो तुम लोगों को उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। उसने हमारे लिए बहुत कुछ किया है, अब जबकि उसके हालात ख़राब हैं तो हमें उसका साथ देना चाहिए, ना कि उससे अलग हो जाना चाहिए। नंबर सिक्स पर हमारे पास मोस्ट इम्पोर्टेंट एलिमेंट आता है modern tragedy का, isolation. Even though Willie is surrounded by family, he feels very alone. He struggles to connect with others and feels misunderstood. Willie Loman जिस सिचुएशन से गुजर रहा होता है उसमें उसे फैमिली की ज़रूरत होती है, लेकिन उसके फैमिली के कॉन्फ्लिक्ट की वजह से सब उससे दूर हो जाते हैं और वो अकेला रह जाता है। I have got to get some seeds, I have got to get some seeds right away, nothing is planted, I don't have a thing in the ground. Willie realizes that his whole career has built up to nothing. He worked for 40 years and has nothing to show for it. This leads to his obsession with seeds late in the play. It is too late to grow anything for his sons, but at least he can plant some vegetables, something that will outlast him and provide some use.
वो ये सोचता है कि मैंने अपने चालीस साल का जो करियर है उसके अंदर क्या कमाया है, कुछ भी नहीं। मेरे बच्चों के पास खाने पीने को कुछ नहीं है क्योंकि मैं इनके लिए कुछ भी नहीं बना सका अपने जॉब के ज़रिए से, और अब जबकि मैं ये जॉब खो चुका हूँ तो मेरे बच्चों के पास कुछ भी नहीं है, तो मैं कम से कम ये तो कर सकता हूँ कि उनके लिए कुछ वेजिटेबल्स उगाऊँ ताकि वो उसको इस्तेमाल कर सकें। नंबर सेवन पर हमारे पास आता है delusion. Willie lives in a state of denial about his situation. He often imagines a better past and believes in a future success that will never come. This disconnect from reality is a major part of his tragedy. Willie का डिल्यूजन ये होता है कि विली प्रेजेंट और पास्ट में फ़र्क करना भूल जाता है और फ्यूचर के बारे में सोचना शुरू कर देता है। विली जिस सिचुएशन के अंदर ज़िंदा है विली उसको डिनाई कर देता है। वो कहता है मेरा पास्ट अच्छा था, मेरा फ्यूचर और ज़्यादा सक्सेसफुल होगा, लेकिन ऐसा कभी भी नहीं होता। तो हम कह सकते हैं कि वो डिस्कनेक्ट हो जाता है अपनी रियलिटी से, जो कि इस ट्रेजेडी का मेजर पार्ट है। नंबर एट पर हमारे पास आता है unfulfilled dreams. Biff and Happy's failures. Willie's son Biff and Happy also struggle to achieve their goals. Biff realizes he doesn't want the same thing Willie does and Happy pursue empty dreams. Their failure add to Willie's despair. अब क्या होता है, जो विली के दोनों बच्चे हैं वो भी नाकाम हो जाते हैं क्योंकि बिफ जो है ना अपने बाप की तरह बनते बनते थक जाता है और वो कहता है कि मैं ऐसा नहीं बनूंगा, लेकिन जो हैप्पी है वो ऐसे बन तो जाता है लेकिन उसके हाथ कुछ भी नहीं आता क्योंकि वो गलत जो हैबिट है उनमें चला जाता है। तो हम कह सकते हैं कि विली के बच्चों की जो फेलियर है वो उसे मायूसी की तरफ लेकर जाता है क्योंकि वो चाहता था उसके वो ख्वाब जो उससे पूरे नहीं हुए वो उसके बच्चे पूरे करें, लेकिन उसके बच्चे भी उसके लिए कुछ नहीं कर पाते। नंबर नाइन पर हमारे पास आता है realism. The play deals with real issues like job insecurity, financial stress and family tension. These are problems many people face, making the story feel very real and grounded. अब ये वो सारे इश्यूज हैं जो हर आम इंसान अपने ज़िंदगी के अंदर फेस करता है, फिर चाहे वो जॉब इनसिक्योरिटी हो, फाइनेंशियल स्ट्रेस हो या कोई फैमिली टेंशन हो। इसी वजह से हमने इसको modern tragedy का नाम दिया है क्योंकि modern tragedy के अंदर जो आम आदमी है उसके जो प्रॉब्लम्स हैं उनके बारे में बात की जाती है। Then हमारे पास आता है everyday setting. The story take place in the Loman family home, a typical middle class house. हमारी जो स्टोरी है वो विली लोमैन के घर से ही चलती है जो कि एक मिडिल क्लास घराना है, ठीक है, जिनके पास सिर्फ ज़रूरत का ही पैसा है। This familiar setting helps viewers connect with the characters and their struggles. तो इस तरीके का जो सेटिंग है वो हर आम इंसान को अपने घर के जैसा लगता है क्योंकि उनके घर में भी यही प्रॉब्लम्स चल रहे होते हैं, तो इसी वजह से वो इन कैरेक्टर्स और इनके स्ट्रगल से बहुत जल्दी कनेक्ट हो जाते हैं और इनके साथ सिंपैथी करते हुए नज़र आते हैं, क्योंकि ये कैरेक्टर्स और इनके सिचुएशन उन्हें अपने से लगते हैं जिनसे वो भी डेली लाइफ में गुजर रहे होते हैं। हम इसको कंक्लूड करके कह सकते हैं Death of a Salesman by Arthur Miller is a modern tragedy because it focuses on an ordinary man facing real life problems. Willy Loman's story shows the pain of unfulfilled dreams, mental health struggles, and family conflicts. The play highlights how these elements can lead to a tragic end, making it a powerful and relatable story for many people. अब death of a salesman जो कि आर्थर मिलर ने एज अ modern tragedy हमें पेश किया है, वो modern tragedy इस वजह से है क्योंकि उसके अंदर हमें एक आम इंसान के रियल लाइफ प्रॉब्लम्स दिखाए गए हैं कि किस तरीके से उसके ड्रीम्स पूरे नहीं होते और उन्हीं ड्रीम का जो पेन है वो उसको डेथ की तरफ लेकर जाता है, उसकी मेंटल हेल्थ ख़राब हो जाती है, उसके फैमिली के अंदर कॉन्फ्लिक्ट्स पैदा होते हैं। तो ये जो सारे एलिमेंट्स हैं ये हमें ट्रेजिक एंड की तरफ लेकर जाते हैं, जो कहानी को और ज़्यादा पावरफुल और रिलेटेबल बनाता है दूसरे इंसानों के लिए। Thank you so much for your participation. आज का हमारा टॉपिक यहीं पर ख़त्म होता है।